हाय एवरीवन, मैं हूं खुद का सौरभ ठाकुर और मेरे बारे में और जानना है तो आप Channel के अबाउट सेक्शन में जा सकते हो, उससे ज़्यादा और जानना है तो Instagram पे फॉलो कर सकते हो। चलो सीधा स्टार्ट करते हैं। So this is the second lecture on Russian formalism and we are talking about Roman Jakobson. Roman Jakobson is a very big name in Russian formalism and structuralism. मैंने आपको बताया था कि स्ट्रक्चरलिज्म जो है वो कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस हुआ था Russian Formalism से, ठीक है, क्योंकि वो फॉर्म की बात करते हैं, स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो Roman Jakobson जो है वो लैंग्वेज की बात करेगा। He was a very famous linguist. Ferdinand de Saussure की तरह ही ये एक लिंग्विस्ट था। ये लैंग्वेज की बहुत ज़्यादा बात करेगा, लैंग्वेज पे इसकी सारी चीज़ें फोकस्ड रहेगी और ये स्ट्रक्चरलिज्म की भी बात करेगा, इसमें भी उस, उसका काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन है स्ट्रक्चरलिज्म में, ठीक है। तो मैं आपको इसके बारे में बता दूं कि Roman Jakobson जो है, ये तो मैंने बता ही दिया कि ये लिंग्विस्ट है। तो इसने क्या किया कि एक बंदा था, उसका नाम था Nikolai, Nikolai Trubetskoy, T R U B E T Z K O Y, Nikolai Trubetskoy. तो इस बंदे के साथ मिलकर इसने क्या किया कि लैंग्वेज में जो एक सिस्टम होता है उसे एनालाइज करने का, लैंग्वेज में क्या एनालाइज करना है उस सिस्टम से एनालाइज करना है उसका साउंड सिस्टम, ठीक है, जिसे कि फोनोलॉजी कहते हैं। So he was a pioneer in structural linguist linguistics, ठीक है, स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स में बताऊंगा क्या है। And he also inaugurated the modern discipline of the modern discipline of phonology, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, modern discipline of phonology. Phonology आपको पता है कि जो साउंड पे काम करता है, लैंग्वेज में जो साउंड्स होती है उस पे काम करते हैं फोनोलॉजी। साउंड सिस्टम की जो साइंस होती है, उसके, उसकी स्टडी होती है, उसे हम फोनोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो इतना सा आप Roman Jakobson का भी याद रखो। स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक की मैंने बात की, स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक में इसका काफी बड़ा नाम है। स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक सिंपल सी बात है, लैंग्वेज जिसमें कि एक लैंग्वेज जो कि है एक सिस्टम का हिस्सा है, ठीक है, क्योंकि लैंग्वेज में भी स्ट्रक्चर्स होते हैं और उसमें जो भी एलिमेंट्स होंगे जो कि एक सिस्टम के अंदर आते हैं वो आपस में रिलेटेड होंगे, उनका आपस में एक रिलेशन होगा, ठीक है, ये बात आप समझो, क्योंकि जो लैंग्वेज है वो भी एक स्ट्रक्चर का हिस्सा होता है। अब स्ट्रक्चरलिस्ट क्या कहते हैं, वो यही कहते हैं कि हर चीज का एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, हर चीज एक स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के अंदर आती है वो, और हर चीज का एक फॉर्म होती है, ठीक है, स्ट्रक्चर होता है, उसी में सब कुछ होता है, उसी के अंदर सब कुछ होता है, ठीक है। तो ये भी यही कहता है कि लैंग्वेज भी एक स्ट्रक्चर का हिस्सा है, ठीक है। अभी जब ये Paradigmatic और Syntegmatic की बात करेगा उसमें भी ये स्ट्रक्चर की बात सामने आएगी, ठीक है, वो भी हमें पता चलेगा। तो मैं फटाफट से आपको इसका एक वर्क बता देता हूं। मैंने पिछले लेक्चर में Russian Formalism वाले लेक्चर में एक चीज बताई थी, मैंने यूरी टाइनानोव एक इंसान का नाम बताया था, तो उसका मैंने एक वर्क बताया था थीसिस ऑन लैंग्वेज। तो वो वर्क जो है थीसिस ऑन language, 1928 में ये वर्क आया, ठीक है जी। सो Roman Jakobson ने ये वर्क लिखा था यूरी टाइनानोव के साथ मिलके, ठीक है, Y U R Y T Y N I A N O V, ठीक है, टाइनानोव। यूरी टाइनानोव भी Russian Formalism का ही एक फिलोसोफर है या फिर थियरिस्ट आप कह सकते हैं, ठीक है। तो यूरी टाइनानोव और Roman Jakobson, इन दोनों ने मिलकर ये वर्क लिखा थीसिस ऑन लैंग्वेज 1928 में, ये आपने याद रख लेना है, ठीक है। अब इसके मैं आपको दो तीन वर्क्स और भी बताता हूँ, Roman Jakobson के दो तीन वर्क्स और बताता हूँ, बाकी जो बच जाएंगे वो वर्क्स आपने खुद देख लेना है, उसमें रट्टा मार लेना है, पांच छह वर्क्स तो आपको याद करना ही है, ठीक है। चलो जी, सबसे पहले हम बात करते हैं child language, child language, aphasia and phonological universal, ठीक है जी। 1941 में ये बुक आई है। चाइल्ड लैंग्वेज, अफासिया, अफासिया होती है जब किसी लैंग्वेज को समझने में हमें दिक्कत आ रही होती है या फिर राइटिंग में, राइटिंग के लिए पर्टिकुलर अग्राफिया है, लेकिन अफासिया लैंग्वेज से ही रिलेटेड है, जब हमें उसने उसे समझने में दिक्कत आए उसे अफासिया कहते हैं, उस, उस दिक्कत को। एंड फोनोलॉजिकल यूनिवर्सल, ठीक है, 1941 में ये बुक आई है। एक इसकी modern Russian poetry, modern Russian poetry, इसका ईयर मुझे नहीं मिला, मॉडर्न रशियन पोएट्री आप याद रख लो, ठीक है। एक इसका है ऑन लिंग्विस्टिक, ऑन लिंग्विस्टिक, अब भूल गया मैं, on linguistic aspects of translation, ठीक है, क्योंकि मैं पूरा लेक्चर याद करता हूं और कई बार बीच में स्किप हो जाता है दिमाग से। On linguistic aspects of translation, ठीक है जी, ये बुक 1939 में आई है, ठीक है, 1959 सॉरी, ये एसे है, ठीक है, 1959 में आया है, ये एसे है, ये याद रख लेना कि ये एसे है, ठीक है। चलो जी, और इसका मैं आपको अगला वर्क बता देता हूँ। इन वर्क्स को लिख लो, इनके डेट्स याद कर लो, इनका ये याद कर लो कि ये इस बंदे का है, ठीक है। अभी मैं आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें और भी बताने वाला हूँ, थोड़ा इंतजार करना, वीडियो पूरी देखना मज़े से, मज़ा आएगा बीच में, कोई बात नहीं, थोड़ा ह्यूमर भी क्रिएट करेंगे। क्लोजिंग स्टेटमेंट, क्लोजिंग स्टेटमेंट, इसका सब टाइटल है Linguistics and पोएटिक्स, ठीक है। ये 1958 में कहीं इसने कोई लेक्चर दिया था, वो है ये, और 1960 में ही पब्लिश हुआ था, ठीक है। एक इसकी जो मुझे काफी इंटरेस्टिंग सा नाम लगा, the poetry of grammar, the poetry of grammar and the grammar of poetry, P O E T R Y, the poetry of grammar and the grammar of poetry, है ना, इंटरेस्टिंग सा नाम है ना, सर्कुलर स्टेटमेंट जैसा। तो ये 1980 में आया है, ठीक है, ये आप याद रख लो, ठीक है जी। The poetry of grammar and the grammar. कई लोग गलती करते हैं ग्रामर की स्पेलिंग में, भाई ए होता है यहाँ पे, ठीक है, ई नहीं होता। बहुत सारे लोगों का मैंने देखा है ये मिस्टेक काफी रहती है, जनरल मिस्टेक है, G R A double M A R, ठीक है, ई आर नहीं लिखना है। बहुत सारे लोग, शायद आप लोगों में से भी कोई गलती करते होंगे, मैं भी करता था पहले, है ना, तो ये आपने आज याद रख लेनी है ये बात। अब मैं आपको बताऊंगा इसका जो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, दो कंसेप्ट इसने जो बात की है, Paradigmatic and Syntegmatic. Paradigmatic, Syntegmatic. चलो जी, इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते थोड़ा, है ना। तो ये पैराडाइम से बना है, ठीक है, और ये सिंटेग्म से बना है, सिंटेम, जी साइलेंट है इसमें, ठीक है, पैराडाइम, सिंटेम। तो सिंटेम तो रिलेटेड होता है आपके स्ट्रक्चर से, कि एक सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर होता है उसका कॉम्बिनेशन होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स, ठीक है, उसे हम सिंटेम कहते हैं, ठीक है। तो और जो पैराडिग्मेटिक होता है वो रिलेटेड होता है आपके सिलेक्शन से, आपकी वर्ड चॉइस क्या रहेगी, ठीक है, उस सिलेक्शन से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो अब इस पैराडिग्मेटिक को आप सिलेक्शन भी कह सकते हैं और इसे आप कॉम्बिनेशन कह सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन और पैराडिग्मेटिक, कॉम्बिनेशन और सिंटेगमेटिक, ठीक है। और इसको आप मेटाफर भी कह सकते हैं, बल्कि इसी ने बात की है मेटाफर और मेटोनमी की, ठीक है। ये आपने याद रखना है, मेटाफर एंड मेटोनमी। तो मेटाफर इसने कहा पैराडिग्मेटिक को और मेटोनमी कहा है सिंटेगमेटिक को। अब ये बोलते हैं मेटाफर क्या है। मेटाफर है जो कि दो चीजों के बीच में सिमिलैरिटी बताए, ठीक है जी, दो चीजों के बीच में सिमिलैरिटी बताए उसे मेटाफर कहते हैं। और जो दो चीजों के बीच में कंटिग्विटी, C O N T I G U I T Y, contiguity होता है प्रोक्सिमिटी। अब आप बोलोगे प्रोक्सिमिटी क्या है? प्रोक्सिमिटी होता है नजदीकी, करीबी, कि मेरे इतना करीब मत आओ, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी, मैं बर्बाद होना चाहता हूं। वो है जो आपसे क्लोजली एसोसिएटेड हो। कॉम्बिनेशन मैंने बताया ना, कॉम्बिनेशन तभी बनेगा जब कोई क्लोजली एसोसिएटेड चीज होगी, है ना, जिसका आपस में काफी गहरा संबंध होगा, जैसे पति पत्नी का होता है उसी तरह। अब मेटोनिमी क्या होता है, मेटाफर क्या होता है? मेटाफर होता है जब हम कोई अलग वर्ड किसी इंसान के लिए हम दूसरा वर्ड बिल्कुल वहां पे यूज कर देते हैं, उस वर्ड को रिप्लेस कर देते हैं। जैसे मैं कहूं कि you are like a shining star, तो मैंने आपका नाम या फिर आपकी जो क्वालिटी उसको एकदम से मैंने रिप्लेस कर दिया शाइनिंग स्टार के साथ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज हो सकती है कि आप स्टार की तरह चमकते हो, जहां भी आप बोलते हो वहां बिल्कुल चमक आ जाती है, लोगों के चेहरों पर मुस्कान आ जाती है, ठीक है, तो आप एक स्टार का काम कर रहे हो, ठीक है। तो उसी तरह से मैंने बोला you are like a shining star, तो मैंने मेटाफर यूज किया, ठीक है, मैंने रिप्लेस कर दिया उस चीज को स्टार के साथ। और अब मेटोनिमी क्या है? मेटोनिमी है जब आप कोई ऐसी चीज का यूज करते हो जो उस चीज से बहुत ही क्लोजली रिलेटेड है जिस चीज की आप बात कर रहे हो, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल मैं देता हूं कि the pen is mightier than the sword, ठीक है। तो मैंने पेन किसके लिए यूज किया है? राइटर के लिए। स्वॉर्ड किसके लिए यूज किया है? वॉरियर के लिए, ठीक है। तो पेन जो है राइटर का सबसे एक अभिन्न अंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पार्ट है, तो मैंने उस पेन को यूज किया राइटर के लिए, ठीक है। और मैंने तलवार को यूज किया एक वॉरियर के लिए, राजा के लिए, ठीक है, एक हिसाब से उस तरीके, उस तरीके से, क्योंकि वो चीज उसे बहुत ही क्लोजली एसोसिएटेड थी, ठीक है। कंटिग्यूटी, प्रोक्सिमिटी, ठीक है, नजदीकी, जो करीब हो उसके बहुत, तो उसे मेटोनिमी कहते हैं, ठीक है। तो अब इसने यही दो चीजों की बात की है कि ये दो पोल्स होते हैं लैंग्वेज में, ह्यूमन लैंग्वेज जो होती है उसके दो पोल्स हैं, एक पोल ये है, एक पोल ये है, इन दोनों पोल्स के बिना कुछ भी संभव नहीं है, ठीक है। ये दोनों चीजें जब होगी तभी हम एक लैंग्वेज को बना सकते हैं। अब ये जो सिंटैग्मेटिक है इसे आप स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ अ सेंटेंस। जब किसी सेंटेंस की, अब ये फर्डिनेंड द सोसर भी इन दोनों चीजों की बात करता है, उस वीडियो में भी मैंने डिस्कस किया होगा, ये देख लेना आपने वो भी एक बार स्ट्रक्चरलिज्म की वीडियो देख लेना मेरी, है ना, सिंपल स्ट्रक्चरलिज्म लिखना, आगे Dana_Multitasker लिखना, आ जाएगी वीडियो, कोई बड़ी बात नहीं। तो पैराडिग्मेटिक और सिंटैग्मेटिक की वो भी बात करता है। पैराडिग्मेटिक ये होता है जो हम उसमें वर्ड्स वगैरह यूज करते हैं, और सिंटैग्मेटिक होता है जो स्ट्रक्चर हम फॉलो करते हैं, ठीक है, एक कॉम्बिनेशन कि इसके वर्ब के बाद फॉर्म आएगा या फिर सब्जेक्ट आएगा फिर ऑब्जेक्ट आएगा, एक इस तरह से एक जो सिंटैग होता है या फिर कोई स्ट्रक्चर होता है उसे हम फॉलो करते हैं। तो Roman Jakobson मैंने आपको बताया स्ट्रक्चरलिज्म में भी इसका काफी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो ये याद रख लेना है कि पैराडिग्मेटिक सिंटैग्मेटिक की दोनों लोग बात करते हैं, लेकिन ये इसको मेटाफर और मेटोनी में भी कहता है और इसने मेटाफर और मेटोनिमी के साथ इसको रिलेट करके बताया है। तो मैंने आपको ये समझा दिया क्या है, ठीक है। देखो डिटेल में मुमकिन नहीं होता है कि इतनी छोटी सी वीडियो में पूरा हमें सब कुछ आपको थियोरेटिकल जाके बताऊं, तो आपको थियोरेटिकल स्टडी तो खुद ही करनी पड़ेगी, ठीक है।
बाकी जो मोटा मोटा आइडिया है वो मैं यहाँ से दे देता हूँ आपको। चलो अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका कॉन्सेप्ट है Roman Jakobson का, इसने एक Model of Communication दिया है, ठीक है, और 6 फंक्शंस ऑफ लैंग्वेज इसने बताए हैं, तो वो अभी हम डिस्कस कर लेते हैं। बहुत मजेदार है भाई, मजा आएगा, टेंशन नहीं लेनी है ना, मजे के साथ पढ़ो, मजा लो इस चीज का, ठीक है। नेट निकल जाएगा, JRF होगा, पैसा मिलेगा, शोहरत मिलेगी, लड़की मिलेगी शादी के लिए, या फिर ऐसे भी मिल जाएगी, क्या पता। लड़कियां बहुत जल्दी सेपियोसेक्सुअल होती है लड़कियां ज़्यादातर, और लड़के भी होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा। तो इसीलिए आप इसको पढ़ोगे है ना, ढंग से पूरा पढ़ोगे इसको, ध्यान दोगे इसमें, नेट क्वालिफाई करोगे, JRF क्वालिफाई करोगे, तो समझो मौज ही मौज है बेटे, मौज कर दी। चलो अभी मौज करते यहाँ पे। तो Model of Communication इसका क्या है कि सबसे इसने छह चीज़ों की बात की है। सबसे पहला मैं आपको बताऊं Context, ठीक है जी, फिर आ गया आपका Message, Context, Message, यहाँ पे आ गया आपका सेंडर, ये आ गया आपका रिसीवर। देखो भाई आप नेट की तैयारी कर रहे हो तो पेपर वन में ये कम्युनिकेशन भी आता है, ठीक है, तो थोड़ा सा आपका रिवाइज हो जाएगा। Context, Message, Channel, लास्ट है Code, ठीक है जी। इन चीजों को याद रख लो, सेंडर, Context, रिसीवर। अभी मैं आपको इसके फंक्शंस भी बताऊंगा, है ना, मजेदार। Code, अब ये कहता है कि Context का क्या फंक्शन है। Context का फंक्शन है Referential, ठीक है। रिसीवर का है Conative, C O N A T I V E, अभी मैं बताऊंगा इसका मीनिंग, परेशान नहीं होना है आपने। सेंडर का होता है Emotive, इमोशन, इमोशनल होता है हमारा सेंडर, बड़ा भारी है ना, क्योंकि अब मैं आशिक हूं, मैंने किसी को अपना Message पहुंचाना है, दिल की बात पहुंचानी है, तो बहुत इमोशनल हो जाऊंगा मैं, बहुत एक्सप्रेसिव हो जाऊंगा, यार मेरी महबूबा तक मेरा वो Message पहुंच जाए, है ना। तो सेंडर जो होता है वो उसमें बहुत Emotive फंक्शन होता है उसका, ठीक है। चलो जी, अब Message का काम क्या है? Message का काम है Poetic. अब आप, आपका आ गया Channel। Channel को एक नाम और दिया है, अब वो मैं भूल गया, कोई बात नहीं। Code, इसका मैं आपको बता देता हूँ, Channel का काम होता है Phatic, P H A T I C, इसका भी मैं बताऊंगा आपको, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। ये हो गया आपका लास्ट Code, इसका होता है Metalingual, Metalingual, ठीक है जी। अब ये Channel का नाम एक और है, मैं देख के बता देता हूँ आपको ना, बाद में भूल जाएगा। हाँ, Contact, आप इसे Contact भी कह सकते हैं, तो इतना आपने याद रखना है। वैसे तो Channel ही है पर Contact भी इसे कहा गया है, ठीक है।
चलो जी, कॉन्टैक्ट फैक्टर, Channel फैक्टर। अब मैं आपको बताता हूं, अब जो सिक्स इसने फंक्शंस ऑफ लैंग्वेजेस बताए हैं, ठीक है, फंक्शन, फंक्शंस ऑफ लैंग्वेज है ना, तो वो इसने बताए हैं। सबसे पहला है Referential, फिर है Poetic, इसको आप ऐसे ही याद कर लो, क्रोनोलॉजी में जरूरत नहीं है। Emotive, Referential, Conative, Poetic, Phatic, Metalingual, ठीक है। और ये इसने कम्युनिकेशन का हमें मॉडल दिया है, ये छह चीजें इसने बताई है, इसी से रिलेट करके बताया कि क्या फंक्शंस होते हैं। सबसे पहला आता है हमारा Context. देखो Context क्या होता है कि Context सुबह सुबह का वक्त है, बहुत भयानक हवा चली है, हैं, मौसम बड़ा खराब है, अंधेरा है, तो Context क्या है? Context है कि भाई खतरनाक है। रेफरेंस किस चीज की दे रहा है ये कि भाई खतरनाक है, बाहर जाना, बाहर मत जाओ, बिस्तर में लेटे रहो आराम से, बाहर तूफान आने वाला है, बारिश होने वाली है। Referential, रेफरेंस दे रहा है उस चीज की, ठीक है। ये हो गया Context, Referential फंक्शन Context का होता है Referential फंक्शन। अब आता है हमारा सेंडर। सेंडर क्या होता है? सेंडर हमेशा एक्सप्रेसिव होता है। Emotive मतलब एक्सप्रेसिव, अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है। तो एक्सप्रेस क्या कर रहा है, जैसे मैंने बताया एक आशिक है महबूब को उसने खत लिखना है, ठीक है, फूल तुम्हें भेजा है खत में फूल नहीं मेरा दिल है। चलो जी, तो दिल जब वो अपना भेज रहा है तो काफी इमोशनल हो जाता है वो, मतलब कि एक्सप्रेसिव हो जाता है। सेंडर का क्या है? Emotive फंक्शन है, ठीक है। अब बात आती है Message की। तो Message, मान लो मैं एक पोएट हूं, मैं चलो एक हूं पोएट हूं छोटा सा, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा कि जो Message होगा, जो मेरा कंटेंट होगा, जो मेरे वर्ड्स होंगे, वो मैं Poetic यूज कर रहा हूं, ठीक है। तो Poetic फंक्शन Context का तो नहीं है, लेकिन जो मैं उसमें कंटेंट लिख रहा हूं उसका है। Poetic तरीके से लिखूंगा, डीफेमिलराइज करके मैं उसको लिख सकता हूं, उसमें बहुत सारे मैं लिटरेरी डिवाइसेस यूज कर सकता हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूं, तो उसका Poetic फंक्शन होता है, ठीक है। अब Conative का मतलब क्या होता है? Conative का मतलब होता है कि जब आप किसी को पुकार रहे हो, किसी को डायरेक्ट आप मेंशन कर रहे हो, किसी से डायरेक्ट आप बात कर रहे हो। जैसे कि मैं आपसे बात कर रहा हूं, अब आपका नाम तो मुझे पता नहीं है, लेकिन फॉर एग्जांपल मैं आपका नाम लेता हूं, जैसे अबीदा खातून, एक मेरे कमेंट करते रहते हैं, ऐसे ही नाम याद आ गया, तो मैं आपका नाम लेकर आपको कह रहा हूं, तो इसका मतलब है कि आप रिसीवर है और ये आप रिसीवर का Conative फंक्शन होता है, ठीक है, जब हम डायरेक्ट किसी को बुला रहे हैं, पुकार रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि Channel, Channel को Contact भी कहा गया है। Channel का फंक्शन होता है Phatic। Phatic का मतलब होता है कि सिंपली फॉर एग्जांपल आप एक डेट पे गए हो विद अ गर्ल और a boy and you just want to break the ice, you just want to create that conversation, you just want to start interaction with your partner, ठीक है, लेकिन हो नहीं पा रहा है। अब आप क्या करोगे, यार आज मौसम कितना अच्छा है ना, आप ऐसे स्टार्ट करोगे, है ना, तो फिर वो बोलेगी हाँ अच्छा है, हाँ हमारे तो ठंड रहती है, लड़की बोलेगी हमारे तो काफी गर्मी रहती है, तो मतलब कि आपकी बात स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो वो होता है Phatic फंक्शन, Channel का, Contact का, Channel के माध्यम से जो है वो Phatic फंक्शन होता है। अब Phatic फंक्शन से कॉन्वर्सेशंस खत्म भी होती है, जैसे कि आजकल लड़कियां कहती है ना हम ओके बाय, हाँ, ठीक है, तो वो सारी चीजें क्या है, वो है आपका फैटिक फंक्शन, ठीक है। तो फैटिक का मतलब होता है कि जब आप किसी से कोई कॉन्वर्सेशन स्टार्ट कर रहे हो, उसका मतलब, उसका मकसद ये नहीं होता है कि आपको कोई इंफॉर्मेशन देनी है या फिर you are seeking knowledge, no, उसका मतलब होता है सिंपल सी एक कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट करना, ठीक है। तो फैटिक फंक्शन वो होता है लैंग्वेज का, ठीक है। तो वो Channel और Context से इसने बताया है। चलो जी, अब Code की बात करते हैं। Metalingual. Metalingual का मतलब है कि लैंग्वेज ऑफ लैंग्वेज, मतलब कि एक ऐसी लैंग्वेज जो लैंग्वेज के फंक्शन को डिस्क्राइब कर रही है, ठीक है, उसे कहेंगे हम Metalingual. तो ये Code जो है Metalingual है, ये लैंग्वेज से रिलेटेड है, ठीक है। लैंग्वेज की क्या इंपॉर्टेंस है, लैंग्वेज जब लैंग्वेज की बात करती है, लैंग्वेज जब लैंग्वेज के फंक्शन को डिस्क्राइब कर रही है, उसे हम कहेंगे Metalingual, ठीक है जी। तो मैंने छह जो इसके फंक्शंस थे लैंग्वेज के फंक्शन जो Roman Jakobson ने हमें बताए हैं, वो मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए, ठीक है जी। अब मैं समझता हूँ कि इससे अच्छा मैं नहीं एक्सप्लेन कर सकता और इससे अच्छा आप समझ भी नहीं पाओगे, है ना। तो बाकी तो भगवान जाने, है ना, बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया में समझाने वाले भी और समझने वाले भी। तो मैंने तो अपनी ओर से पूरी कोशिश कर दी कि आपको मैं समझा दूं। अब आपने क्या करना है, Roman Jakobson का एक और वर्क याद आ रहा है मुझे, फंक्शन ऑफ लैंग्वेज भी ऐसा है और ऑन लैंग्वेज ऐसा भी कोई वर्क है। तो language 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 linguistics, ठीक है, फंक्शन ऑफ लैंग्वेज, ये सारी बातें कौन करेगा, Roman Jakobson, because ये एक लिंग्विस्ट था फर्डिनेंड द सोसर की तरह, स्ट्रक्चरलिज्म पे भी इसका काफी कंट्रीब्यूशन है और ये Russian Formalism में भी आता है। मैंने पहले भी बताया कि जरूरी नहीं है एक राइटर एक ही जगह होगा, स्ट्रक्चरलिज्म में होगा तो कहीं और नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है। उनको आगे आने वाले क्रिटिक्स ने डिवाइड किया है उनके काम के हिसाब से, उन्हें तो पता भी नहीं था कई राइटर्स को कि मैं कौन सी चीज में, कौन सी कैटेगरी में फॉल करता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि भाई बड़ा अच्छा लेक्चर है, समझ आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। मुझे आप Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, Dana_Multitasker नाम है, काफी अच्छी अच्छी वीडियोस डालता रहता हूँ, मजा आएगा, जिंदगी एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपने लेक्चर एंजॉय किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी किया है तब भी आपको एंजॉय करना ही पड़ेगा, क्योंकि नेट निकालना है, ठीक है, जिंदगी में कुछ करना है, पैसा कमाना है, इज्जत, शोहरत, नाम, सब कुछ पढ़ के ही मिलेगा भैया, ठीक है। चलो जी ठीक है, बाय। तब तक के लिए अपनी लाइफ को एंजॉय करो। अब ये आपने लेक्चर देख लिया, चाय कॉफी पियो और आराम करो, बाय।